Hello everyone, welcome to our channel. स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल oliveboard rajasthan पर। तो चलिए बात करते हैं आज के राजस्थान डेली न्यूज़ एनालिसिस में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो हम आज जिनके बारे में बात करेंगे। सो, हमारा जो पहला आर्टिकल है, जैसे कि हम हमारी जो सूजस मैगज़ीन है राजस्थान सरकार की, मैंने आपको बताया कि कितनी इंपॉर्टेंट होती है ये पत्रिका जो हमारी गवर्नमेंट द्वारा निकाली जाती है, और इसके अंदर बहुत सारी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपके लिए एग्ज़ाम में हो सकता है वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएं, ठीक है, क्योंकि ये एक ऐसी मैगज़ीन है जहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम्स में पुटअप किए जाते हैं। गवर्नमेंट पब्लिकेशन है, इसमें बहुत सारी स्कीम्स जो है गवर्नमेंट की, सरकार की, वो, अ, उसमें जो है कवर की जाती हैं। प्लस यहाँ पे एक दो आर्टिकल्स हमेशा हिस्ट्री से रिलेटेड यहाँ पे दिए जाते हैं, राजस्थान की संस्कृति से रिलेटेड दिए जाते हैं। एंड मोस्टली ऐसा देखा गया है कि डेफिनेटली यहाँ से कहीं ना कहीं जो है क्वेश्चंस इस पर्टिकुलर मैगज़ीन से भी पुटअप किए जाते हैं, ठीक है। तो इसी मैगज़ीन के अंदर कुछ सेक्शंस होते हैं जहाँ पे गवर्नमेंट स्कीम्स के बारे में भी बात की जाती है, एंड कुछ सेक्शंस होते हैं जहाँ पे ये कुछ हिस्ट्री से रिलेटेड बातें बताते हैं हमारे राजस्थान के बारे में। सो इसी बार जो सितंबर वाली मैगज़ीन है गवर्नमेंट की लेटेस्ट, उसमें उन्होंने एक किले के बारे में बताया है, बयाना के दुर्ग के बारे में। सो बयाना किला या बयाना दुर्ग के बारे में हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि ये पहली चीज़ आपको ये ध्यान में रखना होगा कि ये भरतपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, ठीक है। कौन से? भरतपुर डिस्ट्रिक्ट में। पे तो पहला क्वेश्चन आपसे ये पूछ लिया जाएगा कि बयाना का किला राजस्थान में कहाँ है? भरतपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। फिर दूसरी चीज़ जो मुझे यहाँ से इंपॉर्टेंट लगी और आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि ये हमारी मैगज़ीन में भी मेंशन्ड था कि यहाँ पे उन्होंने बोला है कि ये एक यहाँ पे एक विजय स्तंभ है, ठीक है। तो इसके बारे में क्या लिखा गया है वो हम बात करते हैं। यहाँ पे इन्होंने बोला है कि महाभारत कालीन दो, अ, महाभारत कालीन है ये किला, अ, दो वर्ष, अ, दो हज़ार वर्ष पुराना इतिहास लिए समुद्र तल से इतना ऊंचाई पर है, नॉट इम्पॉर्टेंट। ये किला गुप्त काल से विभिन्न शासकों के अधीन रहा है, गुप्ता काल से था ये, ठीक है, गुप्तकालीन है, उस समय से काफ़ी शासकों के अधीन रहा। एंड किले में स्थित जो कुछ इतना जो फीट लंबा एक विजय स्तंभ भी है यहाँ पे, तो एक विजय स्तंभ भी है यहाँ पे, ये हमारे लिए इम्पॉर्टेंट होता हो जाता है क्योंकि अगर आपने थोड़ा बहुत अगर राजस्थान हिस्ट्री वगैरह प-, पढ़ा हो और कुछ आपने सुना होगा कि हमें राजस्थान में एक और विजय स्तंभ है, वो विजय स्तंभ जो है हमें पता है चित्तौड़गढ़ के किले के अंदर है, जो महाराणा कुंभा ने बनवाया था, अम, 1448 के अंदर, 1448 के अंदर, जब उन्होंने महमूद खिलजी को हराया था, ठीक है। तो यहाँ पे एक चित्तौड़गढ़ के अंदर भी विजय स्तंभ है। अगर आपसे पूछ लिया जाए एक और विजय स्तंभ कहाँ पे है, ठीक है, तो ये जो एक और विजय स्तंभ यहाँ पे बताया जा रहा है बयाना किला के अंदर है, ठीक है, बयाना के दुर्ग के अंदर है। इसका निर्माण गुप्ता काल में हुआ था, ये चीज़ भी ध्यान में रखिएगा कि इसका जो निर्माण है वो गुप्ता काल में अंद-, के अंदर हुआ था, मतलब कि ये इससे भी पुराना, मतलब कि जो आपके विजय स्तंभ जिसकी हम बात करते हैं जो चित्तौड़गढ़ किले के अंदर है, उससे भी पुराना विजय स्तंभ है ये, ठीक है। सो ये गुप्ता काल में बना बनवाया गया था, बयाना के दुर्ग के अंदर है। एंड चौड़ी दीवारें काली भव्यता, ये चीज़ नहीं, बस आप एक और चीज़ जो इसके बारे में आपको एक और ध्यान में होना चाहिए कि इसी से ये जो बयाना दुर्ग है यहीं पे जो है एक गुप्ताकालीन सिक्कों से भरा हुआ एक ताम्र का कलश भी मिला था। एंड ये आज भी बयाना निधि के नाम से जो हमारे राष्ट्रीय संग्रहालय है, नेशनल म्यूज़ियम है, उसके अंदर संरक्षित करके रखा हुआ है। क्या बयाना निधि करके एक ताम्र का कलश जो है यहाँ से प्राप्त हुआ था एंड इसके अंदर जो है गुप्ताकालीन सिक्कों से ये भरा हुआ है। मेजरली आपसे विजय स्तंभ से क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। बयाना दुर्ग कहाँ पे है? भरतपुर के अंदर है, ये चीज़ भी ध्यान में रखेंगे। फिर इसी मैगज़ीन के अंदर हमारी जो सरकार है उन्होंने एक डेफिनेशन, मतलब कि ये आपने सुना होगा आशा वर्कर्स के बारे में, ठीक है। तो इसमें बता रखा है कि ये आशा वर्कर्स कौन होती हैं, ठीक है। तो इनका एक थोड़ा बहुत हमें आइडिया होना चाहिए बिकॉज़ इससे रिलेटेड बहुत सारे जो है स्कीम्स वगैरह जब भी आती हैं और ग्रामीण इलाकों से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड, तब इनका जो है नाम बार बार लिया जाता है आशा वर्कर्स के बारे में। तो आशा वर्कर्स क्या होती हैं इनके बारे में जानते हैं हम। इनको बोलते हैं एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट, ठीक है। आशा इनका नाम जो है ए एस एच ए, ये कहाँ से आया है? Accredited social health activist, ASHA इनका नाम इस जगह से पड़ता है, इस वजह से। तो ये क्या है? सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट है, मतलब कि ऐसी कुछ महिलाएं इनका चयन किया जाता है एंड इनको आशा सहयोगिनी के नाम से बोलते हैं, ठीक है। एंड इनका काम क्या होता है कि जो भी गवर्नमेंट की, सरकार की जो भी हेल्थ से रिलेटेड सर्विसेज जो सरकार को देनी होती है गाँवों के अंदर, महिलाओं को, बच्चों को, उसके अंदर ये मदद कर रही होती है, ठीक है। तो हमें हमें पता होगा कि हमारे यहाँ पे एक राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य mission, national rural health mission जो है ये हमारे यहाँ पे जो है राजस्थान सरकार द्वारा, मतलब कि हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा चलाया जा रहा है, पर राजस्थान के अंदर भी ये चल रहा है नेशनल रूरल हेल्थ मिशन, जिसे हम राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन भी बोलते हैं। सो, इसके अंदर ये जो आशा वर्कर्स हैं इनका बहुत एक महत्वपूर्ण रोल रहता है। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत प्रत्येक गांव में जो है एक आशा सहयोगिनी के समुदायों को जो है स्वास्थ्य सेवाओं के विस्तार के लिए एक इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। गांव के अंदर जितने भी जो स्कीम्स होती हैं उस स्वास्थ्य से रिलेटेड, स्वच्छता से रिलेटेड, इनको संचालन करने में समुदाय के और इनकी प्रतिनिधि होती है, ठीक है, इनके ऊपर जिम्मेदारी होती है वो सारी स्कीम्स वगैरह का जो है लोगों तक उनको पहुंचाना, इन सारी सेवाओं जो है लोगों तक पहुंचाना, इससे रिलेटेड इनकी जो है बहुत इंपॉर्टेंट एक रोल रहता है, भागीदारी रहती है, ध्यान में रखेंगे इनके बारे में। Accredited social health activist ASHA workers इनको बोला जाता है। क्या है इनके बारे में हमने बात की। प्लस इसी मैगजीन में उन्होंने एक आशा सॉफ्ट क्या चीज़ है इसके बारे में भी बता रखा है। सो आशा सॉफ्ट कुछ नहीं है, एक सहयोगिनी को, ये जो आशा सहयोगिनी होती है इनको प्रतिमाह दी जाने वाली जो भी इनको राशि दी जाती है उसका ऑनलाइन भुगतान इसी सॉफ्टवेयर द्वारा किया जाता है। सो आशा सॉफ्ट अगर आपसे पूछ लिया जाए, ये एक सॉफ्टवेयर है।
क्या काम है इसका? जो आशा ये जो वर्कर्स होती हैं इनको मदद करने के लिए, मतलब इनका जो भुगतान वगैरह है वो इसके अंदर ही डाला जाता है, ठीक है। तो इसके थ्रू इनको दिया जाता है प्रति माह जो भी इनका सैलरी वगैरह जो भी है ऑनलाइन भुगतान किया जाता है। सॉफ्टवेयर आशा, मतलब इसीलिए इसे आशा सॉफ्ट बोल रहे हैं। सॉफ्ट का मतलब यहाँ पे सॉफ्टवेयर से है, ठीक है। तो ये एक सॉफ्टवेयर है, इसीलिए इसको बोला गया है आशा सॉफ्ट, ठीक है। तो ये चीज़ भी है जहाँ से हमसे मे बी क्वेश्चन पुटअप हो जाए। देन हम बात करते हैं इसी मैगज़ीन के अंदर जो अगस्त, सॉरी जो अगस्त की जो मैगज़ीन है उसके अंदर एक जो है हिस्ट्री से रिलेटेड थोड़ा एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल था। इसमें था कि राजस्थान का जो जलियांवाला बाग है उसको मानगढ़ धाम को बोलते हैं, ठीक है। सो मानगढ़ धाम को बोला जाता है राजस्थान का जलियांवाला बाग। तो बात करते हैं इसके बारे में क्या क्या चीज़ें लिखी गई इसके बारे में। हालांकि आप इसे जो है राजस्थान हिस्ट्री के अंदर, मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर आप पढ़ते हैं। तो ये जो मानगढ़ धाम है ये बांसवाड़ा के अंदर है। सबसे पहली चीज़ कौन से डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान में? बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट के अंदर है मानगढ़ धाम। इसको राजस्थान का जलियांवाला बाग बोलते हैं। क्यों जलियांवाला बाग बोलते हैं इसको? क्योंकि यहाँ पे कुछ पंद्रह सौ जो आदिवासी हैं इनका यहाँ पे जो एक तरीके से नरसंहार हुआ था। आप देख सकते हैं कि मतलब कि यहाँ पे जो पंद्रह सौ आदिवासी हैं वो यहाँ पे शहीद हुए थे। यहाँ पे भी जलियांवाला बाग की तरह ही जो है फायरिंग वगैरह की गई थी और कुछ पंद्रह सौ आदिवासी जो हैं उनको यहाँ पे शहीद होना पड़ा था। सो इस वजह से इसको राजस्थान का जलियांवाला बाग बोला जाता है। क्यों, ये हमने देखा। अब यहाँ पे एक इन एक व्यक्ति हैं जिनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, गोविंद गुरु इनको बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो गोविंद गुरु हैं इन्होंने इन जो जो आदिवासी इलाका था यहाँ का और यहाँ पे जो आदिवासी थे इनके अंदर जो है सामाजिक सुधार वगैरह लाने के लिए इन्होंने एक संप सभा जो है उन्नीस सौ तीन के अंदर बनाई थी। इस संप सभा पे मतलब आप कम से कम मतलब कि आप मान सकते हो कि पचास बार तो एग्ज़ाम में ये एटलीस्ट पूछा गया है क्वेश्चन कि कौन सी ये जो सभा है ये या तो किसने बनाई है या कौन से साल में बनी थी, ये दो चीज़ों पे पूछा गया है। तो ये जो गोविंद गुरु थे, ठीक है, ये एक सोशल रिफॉर्मर थे। सोशल रिफॉर्मर मतलब कि समाज सुधारक थे। इन्होंने उन्नीस सौ तीन के अंदर एक संप सभा का जो है संगठन किया था। संप सभा का संगठन क्यों किया गया था कि तो ये जो आदिवासी हैं इनके अंदर जितने भी कुरीतियाँ वगैरह चल रही है, ठीक है, समाज का सुधार करने के लिए, उनका उत्थान करने के लिए इन्होंने जो है ये संप सभा बनाई थी। अब अंग्रेज़ों को ये लगा कि ये संप सभा इतने सारे लोग इकट्ठे वगैरह हो रहे हैं, मतलब उनको लगा कि हमारे खिलाफ ही जो है यहाँ पे कुछ ना कुछ कॉन्ट्रोवर्सी है, हमारे खिलाफ ही कुछ ना कुछ कॉन्स्पिरेसी की जा रही है। सो इस तरीके से फिर जो है इनके ऊपर अटैक किया जाता है। मानगढ़ के अंदर ही इनकी जो है एक आ, मीटिंग हुई, वहीं पे जो है पंद्रह सौ से ज़्यादा आदिवासी यहाँ पे शहीद हुए थे एंड इनको भी जो है यहाँ पे जेल कर दी, मतलब जेल हो गई थी इसके बाद इनको भी। तो इस तरीके से कि कुछ हिस्ट्री रहती है, आप ध्यान में रखेंगे। राजस्थान का जलियांवाला बाग, इसको मानगढ़ धाम बोलते हैं। बाकी आप सब कुछ बहुत डिटेल में इसको राजस्थान हिस्ट्री में पढ़ते हैं।
देन अगला जो आर्टिकल ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आजकल जो आरपीएससी का हम ट्रेंड देख, ट्रेंड देख रहे हैं, इसमें विमेन जो रही हमारे राजस्थान की हिस्ट्री के अंदर, इन पे महिलाओं के योगदान पे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। इनफैक्ट अगर आप सारे सिलेबस भी उठा के देखें, अभी जो है सिलेबस में थोड़े चेंजेस लाए जा रहे हैं एंड रोल ऑफ वुमेन जो है आपके आर एस मेन्स का सिलेबस का पार्ट बनता है, स्पेसिफिकली सिलेबस में डाल दिया गया। कॉलेज लेक्चरर का जो सिलेबस था उसका भी जो अपडेटेड सिलेबस था उसमें भी role of women in history of Rajasthan करके जो ऐसे कुछ है ना टॉपिक्स डाल दिए गए हैं कि महिलाओं का योगदान बताइए आप राजस्थान की हिस्ट्री के अंदर, राजस्थान के अंदर महिलाओं के योगदान पे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। फिर आप देखेंगे कॉलेज लेक्चरर के पेपर में ही एक क्वेश्चन भी यहाँ से पुटअप हुआ जहाँ पे उन्होंने महिलाओं महिलाओं के योगदान पे जो है राजस्थान हिस्ट्री में कुछ एक क्वेश्चंस यहाँ से पुटअप किए गए थे एंड ये यहीं इस आर्टिकल में भी जो है उसके आंसर्स मिल जाते हैं हमें, ठीक है। तो ये जो था पंद्रह अगस्त की आपकी जो अगस्त की मैगज़ीन थी, इसमें उन्होंने बताया कि हमारा जो स्वतंत्रता आंदोलन था राजस्थान का, इसके अंदर भी महिलाओं का बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल रहा, बहुत ही एक महत्वपूर्ण इनका योगदान रहा। एंड इस आर्टिकल में एक छोटे सा आर्टिकल है लेकिन इसमें उन्होंने जो काफ़ी डिटेल में है इनके बारे में बताया गया है, तो हम इसके बारे में देखते हैं कौन-कौन सी चीज़ें हैं या फिर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो हम यहाँ से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो पहली चीज़ तो उन्होंने बात की है कि किस तरीके से राजस्थान में महिलाओं का योगदान एक जो है काफ़ी योगदान रहा। एंड फिर यहाँ पे देखिए कि वर्ष 1930 में जब नमक सत्याग्रह हुआ था उस टाइम पे हम देखते हैं कि धीरे-धीरे राजस्थान में भी जो है महिलाओं का योगदान बढ़ा, हमारी जो नेशनल मूवमेंट हुआ उसके अंदर भी, सत्याग्रह मूवमेंट और इन सब के अंदर भी। एंड पहला फैक्ट आपके लिए आ जाता है कि अजमेर के अंदर थी श्रीमती प्रकाशवती सिन्हा, ठीक है, श्रीमती प्रकाशवती सिन्हा, इन्होंने सत्याग्रह आंदोलन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो आपसे पूछ लिया जाएगा अजमेर, मतलब इस बारी जो क्वेश्चन कॉलेज लेक्चरर के पेपर में पुटअप हुआ था इसी तरीके से था कि आपको आंदोलन के नाम दे दिए गए थे और जो महिला क्रांतिकारी थी या फिर जो महिला जिनका योगदान रहा, भूमिका रही, उनका नाम दे दिया गया था। आपको वो डिस्ट्रिक्ट या फिर वो एरिया मैच करना था या फिर उस आंदोलन को मैच करना था। तो यहाँ पे अजमेर की कौन है, श्रीमती प्रकाशवती सिन्हा है। तो आप इसको इस तरीके से याद रखते रख सकते हैं कि जब भी आप आंदोलन वगैरह पढ़ते हैं राजस्थान के अंदर वगैरह, तो आपको पता चलता है कि जितने भी न्यूज़पेपर्स वगैरह हैं वो अजमेर से ही प्रकाशित किए जाते थे। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं कि अजमेर में कौन थी, प्रकाशवती सिन्हा, बिकॉज न्यूज़पेपर सारे यहीं से प्रकाशित किए जाते थे, सिर्फ याद रखने के लिए हम रख सकते हैं। तो इन्होंने क्या किया, हमारा जो सत्याग्रह आंदोलन हुआ था उसके अंदर एक इनका इम्पोर्टेंट रोल रहा था। फिर हम देखते हैं कि सन 1930 से 1947 के बीच सैकड़ों तादाद में जो सत्याग्रही महिलाएं हैं इनको जो है जेल जाना पड़ा था। काफ़ी महिलाएं जो है राजस्थान में वो जेल भी गई थी। ओके, अभी हम बात करते हैं श्रीमती अंजना देवी, इनका भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा। श्रीमती नारायणा देवी, वर्मा थी एंड श्रीमती रत्न शास्त्री, ठीक है। सो श्रीमती रतन शास्त्री हैं, श्रीमती नारायण देवी हैं, नारायणा देवी और अंजना देवी, ठीक है। ये भी जो है कुछ ऐसे हमारे यहाँ की सत्याग्रही रही राजस्थान से जिनको जेल जाना पड़ा सत्याग्रह आंदोलन के अंदर। फिर वर्ष 1942 की जो अगस्त क्रांति हुई थी, ठीक है, अगस्त रेवोल्यूशन जिसे हम बोलते हैं, अगस्त अगस्त क्रांति जो हुई उसमें युवतियों में बेमिसाल शौर्य परिचय वगैरह दिया। इसके अंदर बहुत सारे ऐसे नाम दे रखे हैं जैसे श्रीमती रमा देवी पांडे, श्रीमती सुमित्रा देवी, सुमित्रा देवी खैतान, श्रीमती इंदिरा देवी शास्त्री, श्रीमती विद्या देवी, बहुत सारे ऐसे नाम हैं, बट आपको कुछ कुछ स्पेसिफिक नाम ध्यान में रखने होंगे। एक आपके लिए इंपॉर्टेंट नाम हो जाता है श्रीमती कालीबाई का, जो कि 19 जून उन्नीस सौ सैंतालीस के सत्याग्रह के दौरान दौरान ये शहीद हुई थी। ये श्रीमती कालीबाई, इनको आप राजस्थान हिस्ट्री में पढ़ते हैं कि रास्ता पाला जो इंसिडेंट हुआ था उनसे रिलेटेड इनका नाम लिया जाता है कालीबाई का, ठीक है। तो इनका जो है ये अपने स्कूल में जो एक टीचर है, अपने जो शिक्षक थे उनको, मतलब इनकी स्कूल बंद करवाई जा रही थी, उससे रिलेटेड एक पूरा इंसिडेंट आप राजस्थान हिस्ट्री में पढ़ते हैं। सो कालीबाई का भी इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट रोल रहा था। हमारे राजस्थान में एक जो है अवार्ड भी दिया जाता है जो छात्राएँ अच्छा प्रदर्शन करती हैं पढ़ाई वगैरह, उसके अंदर श्रीमती कालीबाई ये अवार्ड भी दिया जाता है। फिर श्रीमती अंजना देवी अग्रवाल ने बिजोलिया तथा बेगू किसान आंदोलन, तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि आपको जो आंदोलन है उसका नाम पता होना चाहिए एंड उसमें कौन जो है क्रांतिकारी हैं या फिर कौन है जिन्होंने ये जो है आंदोलन किया था। सो श्रीमती अंजना देवी ये है अंजना देवी अग्रवाल एंड ये बिजोलिया और बेगू किसान, दो किसान आंदोलन, पहले बिजोलिया का किसान आंदोलन हुआ था, उसके बाद बेगू का किसान आंदोलन इसके कुछ ही वर्ष बाद शुरू हो जाता है। सो बिजोलिया किसान आंदोलन और बेगू किसान आंदोलन से कौन, किसका संबंध है? श्रीमती अंजना देवी अग्रवाल का है, ठीक है। इन्होंने मेवाड़, ये महिलाओं का नेतृत्व कर इन्होंने मेवाड़ व बूंदी राज्य में महिलाओं की राष्ट्रीयता और समाज सुधार में भावना इन्होंने बढ़ा। तो आपको बस इतना सा ध्यान में रखना है, ये अंजना देवी अग्रवाल बेजो बिजोलिया बेगू मेवाड़, इनसे इनका संबंध है। और वहाँ पे जो क्रांत जो सत्याग्रह से रिलेटेड या फिर किसान आंदोलन हुआ उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें हुई वहाँ पे इनका नाम लिया जाता है। फिर इन्होंने 1924 में बिजोलिया में लगभग 500 महिलाओं के जत्थे का नेतृत्व किया था, ठीक है। फिर अगला हम देखते हैं नाम, वो है श्रीमती रतन शास्त्री का। श्रीमती रतन शास्त्री 1934 से 36 तक अजमेर के नारोली के आश्रम, ठीक है, अजमेर में एक नारेली आश्रम है, यहाँ पे अजमेर के नारेली आश्रम में रहकर राज्य का प्रजामंडल के सत्याग्रह आंदोलन में सक्रिय एक रूप निभाया था। तो आप ध्यान में रखेंगे, रूप में हिस्सा लिया था इन्होंने। सो सत्य रतन शास्त्री एंड इन्होंने जो नारेली के अंदर आश्रम था वहाँ से इनका संबंध है, वहाँ पे इन्होंने अपनी जो है आ, सत्याग्रह आंदोलन में यहाँ से इन्होंने हिस्सा लिया था। फिर एक और हम नाम ध्यान में रखेंगे, श्रीमती नगेंद्र बाला, ये इंपॉर्टेंट नाम है आपके लिए। ये किसान आंदोलन में सक्रिय रही। 56 में सरकार ने इनको पद्म विभूषण से भी नवाजा है, ठीक है, पद्म विभूषण भी इनको मिल रखा है श्रीमती नगेंद्र बाला को। और श्रीमती नारायणी देवी वर्मा बिजोलिया किसान आंदोलन के कारण कुंभलगढ़ के किले में, ये पूछा जा सकता है आपसे कि कौन सी ऐसी हमारे राजस्थान की एक जो है महिला रही, ठीक है, जिन्होंने जिनको बिजोलिया किसान आंदोलन के कारण जो है कुंभलगढ़ के दुर्ग के अंदर, कुंभलगढ़ किले के अंदर उनको कैद रखा गया था। तो इनका नाम आप ध्यान में रखेंगे नारायणी देवी वर्मा, ठीक है, नारायणी देवी वर्मा ये बिजोलिया किसान आंदोलन से रिलेटेड है। कुंभलगढ़ के किलों में, किले में इनको रखा गया था नारायणी देवी वर्मा को। फिर इन्होंने जो है वर्ष उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी फोर में महिला शिक्षा तथा जागृति के लिए भीलवाड़ा में एक महिला आश्रम नाम भी से एक संस्था भी स्थापित की थी। तो अभी हम पढ़ रहे हैं किसके बारे में, नारायणी देवी वर्मा के बारे में। इनका जो संबंध है मेवाड़ और इसी से रिलेटेड है, इसी में इनका जो है यहाँ पे इस जो किसान आंदोलन हुआ वहीं से इनका संबंध है। कुंभलगढ़ के किले में इनको जो है कैद रखा गया था। महिला आश्रम इन्होंने स्टार्ट किया था भीलवाड़ा के अंदर, महिला आश्रम नाम की एक संस्था इन्होंने स्थापित की थी महिलाओं के लिए। फिर श्रीमती शांता त्रिवेदी, ये इम्पॉर्टेंट है, नाम क्या है, श्रीमती शांता त्रिवेदी। ये उदयपुर में राजस्थान महिला परिषद की इन्होंने स्थापना की थी। उदयपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर कौन सी, राजस्थान महिला परिषद उदयपुर रियासत के अंदर कौन सी, श्रीमती शांता त्रिवेदी, इन्होंने किया है राजस्थान महिला परिषद की स्थापना। कहाँ पे की है, उदयपुर के अंदर की थी। फिर अगला नाम देखिए श्रीमती कमला देवी, इन्होंने अजमेर से छपने वाले प्रकाश पत्र में लेखन कार्य किया था, ठीक है। कमला देवी इन्होंने लेखन कार्य किया था अजमेर से, जो भी अखबार वगैरह या फिर जो न्यूज़पेपर्स यहाँ से छपते थे उसके अंदर एक छपने वाले प्रकाश पत्र में इन्होंने जो है कार्य किया था। तो पूछा जा सकता है इसी पत्र पत्रकारिता का भी काम किया है किसी ने, ठीक है। हमारे राजस्थान की हिस्ट्री में एक लेडी का नाम आपसे पूछा जा सकता है, महिला पत्रकारिता, तो ये कौन है, कमला देवी है। फिर प्रसिद्ध मंडी गाय मांड गायिका जो है, प्रसिद्ध मांड गायिका कौन, श्रीमती अला बाई, इनको हम जानते हैं, इन्होंने मांड गायकी के अंदर इनका नाम है। तो मांड गायकी से जो रिलेटेड अला बाई हैं, इन्होंने भी इस स्वतंत्रता आंदोलन के अंदर जो है इसमें बताया गया है कि इन्होंने बढ़ चढ़ के इसके अंदर हिस्सा लिया था, ठीक है। तो आपको अगर दे दिया जाए लिस्ट कि इन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था, तो जी हाँ, इन्होंने भी इसके अंदर हिस्सा लिया था। तो ये कुछ तीन चार नाम हैं, इसमें इन्होंने बहुत सारे नाम दिए हैं, बट तीन चार ये मोटे मोटे नाम आपको, एक अंजना देवी का नाम ध्यान में रखना होगा, नारायणी देवी का ध्यान रखना होगा, एक आपको ध्यान में रखना होगा काली बाई का नाम, एक आपको प्रकाशवती सिन्हा, बिकॉज़ ये आपकी जो दूसरी किताबें मिलेगी आपको राजस्थान, आप जो भी एग्जाम्स के लिए पढ़ोगे उनके अंदर आपको इन तीन चार ही नाम मिलेंगे। बाकी जैसे कि प्रकाशवती सिन्हा का नाम आपको नहीं मिलेगा, शांता त्रिवेदी का नाम नहीं मिलेगा, अल्लाह जिलाई बाई के बारे में भी लिखा नहीं जाता है कि उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन वगैरह में पार्टिसिपेट किया था। तो ये कुछ चीज़ें हैं, कुछ नई चीज़ें हैं जो आप सीख सकते हैं इस किताब से, और मे बी हो सकता है कि आने वाले एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चंस पुटअप किए जाएँ, बिकॉज यहाँ से मेजर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं रोल ऑफ वुमेन पे। ओके, सो आज के इस वीडियो के अंदर हमने देखा कौन कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे हमारी जो मैगज़ीन है उससे, current affairs की मैगज़ीन से ही। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Please like and share the video and subscribe to our channel and thank you for visiting Oliveboard.